एक ट्रेडर की सबसे फेवरेट चीज होती है Trading Strategy. तो आज के वीडियो में हम बहुत ही जबरदस्त एक स्ट्रैटेजी सीखेंगे जो कि बैंकिंग सेक्टर मैंने बैंक निफ्टी के साथ कोलैब करके जितने भी स्टॉक्स हैं उनमें काम करती है। हालांकि दूसरे सेक्टर में भी काम करती है। आपको मैं होमवर्क भी दूंगा और आपको मैं बहुत बढ़िया डाउनलोड मटेरियल भी दूंगा जिसको डाउनलोड करके आप आराम से मोबाइल पे, आईपैड पे, अपने लैपटॉप पे पूरा बैक टेस्ट कर सकते हो, फॉरवर्ड टेस्ट कर सकते हो, इसको यूज कर सकते हो। तो चलो एक जबरदस्त स्ट्रैटेजी वीडियो है, स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने के पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि हमारे booming bulls के ना एजुकेशनल HYBRID सेंटर्स हैं, आठ सिटीज में है। वो ज्वाइन करने नहीं बोल रहा हूँ मैं, आपको बता रहा हूँ कि KOLKATA में नहीं है और NAGPUR में नहीं है। सेंट्रल इंडिया और KOLKATA it's like you know east India, तो ये दोनों जगह पे हम ओपन कर रहे हैं। तो जितने भी इंटरेस्टेड आप लोग हैं जो हमारे साथ बिजनेस करना चाहते हैं, you know you want to be our partner in this, तो you can fill the form. अब मैं फॉर्म मैं आपको बता दूंगा, लिंक इन डिस्क्रिप्शन में आपको फॉर्म मिलेगा, अपना डिटेल डाल देना। So I am preferably looking for a businessman जिसके पास बिजनेस एक्सपीरियंस है, जो बिजनेस कर चुका है, स्पेशली एजुकेशनल बैकग्राउंड का, एक ऑफिस रन कर चुका है, इन्वेस्टमेंट अमाउंट है, इन्वेस्ट कर सकता है और साथ में बिजनेस कर सकता है। तो चाहे तो KOLKATA से अगर आप हैं, NAGPUR से अगर आप हैं तो फॉर्म भर सकते हो, और अगर आपका कोई दोस्त है तो आप उस तक ये वीडियो पहुंचा सकते हैं। अब चलो स्ट्रेटजी स्टार्ट करते हैं। तो गाइज आज की जो स्ट्रैटेजी है जिसका नाम है बैंकिंग सेक्टर की स्ट्रैटेजी, बेसिकली फाइनेंस सेक्टर की, और ये क्या है, ये कैसे काम करती है, चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ना ये स्ट्रैटेजी अपन को क्या है बताता हूं। ये स्ट्रैटेजी है बैंक निफ्टी वर्सेस बैंक्स की स्ट्रैटेजी को काफी दिन से यूज किया जा रहा है एंड इसका विन रेट बहुत बढ़िया तो नहीं है, but it is better than a lot of the strategies जो आपको मार्केट में यूट्यूब में फ्री में मिलेंगी। दूसरी बात कैसा है, ये रोज रोज नहीं आती, ये कभी कभी आती है और ऐसा ही होना चाहिए कि स्ट्रैटेजीज आपकी कभी कभी शो अप करें। तो ये एक ऐसी स्ट्रैटेजी है जिसके पीछे का मैं आपको लॉजिक भी समझाऊंगा, जिसके पीछे का आपको मैं फंडामेंटल भी समझाऊंगा और सारी चीजें बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। चलो स्टार्ट करते हैं गाइस। तो स्ट्रैटेजी ये है कि हमें ना सबसे पहले बैंक निफ्टी एक चार्ट पे ओपन करना है और दूसरे टैब में, दूसरे ब्राउजर में हमको ये वॉच लिस्ट ओपन करनी है जो राइट साइड में आपको मेरे, मेरे, मेरे स्क्रीन पे दिख रही है। ये क्या है, ये बैंक निफ्टी के सारे कंपोनेंट वाले बैंक्स हैं। अब इसमें से कौन-कौन से बैंक्स को अपन को चार्ट ओपन करना है, तो उसके लिए अपन आएंगे इस वेबसाइट पे ऑप्स्ट्रा। इसको अपन लोग कई बार यूज करते हैं, ओपन इंटरेस्ट देखने के लिए यूज करते हैं। फ्यूचर्स का फ्री में अकाउंट बनता है, कुछ फीचर पेड है, कुछ फीचर फ्री, बट जो हमारा फीचर है वो फ्री है। तो उसके लिए फ्यूचर पे आएंगे और फ्यूचर हीट मैप पे जाएंगे। हीट मैप पे, हीट मैप पे आएंगे तो अपन को यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी का हीट मैप दिखाएगा और बैंक निफ्टी का हीट मैप दिखाएगा। हम बैंक निफ्टी के हीट मैप पे आएंगे, यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से वेट कर रहा है या इक्वल, तो अपन को ये देखना है। तो अपन को देख के क्या समझ में आ रहा है कि मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से एचडीएफसी बैंक का बॉक्स सबसे बड़ा है और आईसीआईसीआई का बॉक्स सबसे बड़ा है, यानी कि ये रैंक वन मतलब ये दोनों के दोनों नंबर वन है बेसिकली, मतलब वन और टू बोल सकते हो, एक जैसे एक यही है मान के चलो। फिर एक्सिस, एसबीआई, कोटक को बराबर इज्जत मिली है, फिर इंडसइंड को, और इनको एयू, बैंक ऑफ बड़ौदा को बहुत छोटे, तो अपन इनको टोटल इग्नोर कर देंगे इन सारे, इन सारे स्टॉक्स को। हम चाहे तो सिर्फ इन सिक्स को ट्रेड कर सकते हैं, तो ये सिर्फ इन फाइव को वॉच कर सकते हैं। सिर्फ इन फाइव को भी अपन ने वॉच किया तो भी अपना काम हो जाएगा। तो आपकी मर्जी, इधर ये छह भी रख सकते हो या पांच भी रख सकते हो। तो अगर मैं यहाँ पे आऊंगा और आपको मेरी वॉच लिस्ट दिखाऊंगा तो हल्का सा ऐसा ओके, तो ये हमारी वॉच लिस्ट बनेगी, एक दो तीन चार पांच छह। आप चाहो तो छह, इंडसइंड को हटा सकते हो, आपकी मर्जी, आप चाहो तो रख भी सकते हो। बैंक निफ्टी, और ये, ये आपकी वॉच लिस्ट बनेगी। अब आपको एक टैब पे खोलना है बैंक निफ्टी और एक टैब पे खोलना है एचडीएफसी बैंक। और करना क्या है हमको, क्या करना है, देखो हम लोग वैसे भी ये equity trading Strategy है, ठीक है, इससे बैंक निफ्टी ट्रेड मत करना। बैंक निफ्टी ट्रेड करोगे तो आपको ज्यादा लॉस होगा, ये उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा, क्योंकि बैंक निफ्टी में, क्योंकि देखो इन सारे के सारे जो स्टॉक्स में अगर इसमें बुलिशनेस आ गई, अगर एकदम बुलिश हो गया तो हो सकता है ये दोनों गिराना, गिराने की कोशिश करें। ऐसे ही होता है यूजुअली कि पब्लिक सेक्टर बैंक नीचे जा रहे होते हैं तो प्राइवेट बढ़ रहे होते हैं, तो बैंक निफ्टी साइडवेज चला जाएगा। और अगर आप ऑप्शन बाइंग करेंगे तो आप लॉस हो जाएगा। ऑप्शन सेलिंग के लिए तो और अच्छी स्ट्रेटजीज है अपने पास, बट इसको आप equity में अप्लाई करो, करके देखो आपको समझ में आएगा। तो इसको करना क्या है, हमको खोलना है चार्ट बैंक निफ्टी का, ठीक है, पांच मिनट टाइम फ्रेम पे हमको खोलना है बाकी चार्ट जैसे एसबीआई और एक्सिस बैंक वगैरह वगैरह। अब सबसे पहले क्या करना है, दूसरे चार्ट खोलने के पहले हमको आना है, अच्छा उसके पहले ना एक फैक्ट अपन स्टैब्लिश कर लेते हैं। क्या आपने कभी लाइफ में देखा है कि कई बार आईटी सेक्टर ऊपर जा रहा है तो सिर्फ आईटी सेक्टर ऊपर जा रहा है, बढ़िया आईटी सेक्टर भी ऊपर जा रहा है। कभी देखा अपन ने ऑटो सेक्टर गिर रहा है तो पूरा ऑटो सेक्टर गिर रहा है? आपने देखा कभी फार्मा गिर रहा है तो पूरा फार्मा गिरता है? आपने कभी देखा कि अगर कोई और सेक्टर होता है जैसे एनर्जी सेक्टर, तो खूब बढ़िया एनर्जी सेक्टर में बूम आ गया है। ऐसा क्यों होता है कि स्टील तो स्टील, कभी-कभी तीन चार सेक्टर में बूम आ जाता है, एक दो में रेड, लेकिन सेक्टर सेक्टर एक साथ ऊपर क्यों जाते हैं? क्योंकि जो बड़े प्लेयर्स होते हैं, कौन टाइप तीन प्लेयर होते हैं मार्केट में, एक होते हैं बड़े वाले बड़े प्लेयर जिनको हम एफ I D I कहते हैं, दूसरे होते हैं जो प्रो बोलते हैं जिनको प्रोप्राइटरी ट्रेडर्स, जो बड़े कैपिटल से ट्रेड करते हैं उनके पास भी ऑफिस होता है, बढ़िया स्टाफ होता है, और तीसरे होते हैं जो रिटेल ट्रेडर्स होते हैं। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो बड़े ट्रेडर्स होते हैं ना, आपको क्या लगता है आपकी अभी तरह से बाइंग करते होंगे, चल यार H D F C bank buy कर लेता हूँ, ठीक है H D F C buy कर लेता हूँ, ओके चल मेरे को ना दिलवा दो यार, मैं एक काम करता हूँ एक लाख क्वांटिटी ऐसे ले लेता हूँ। आपको लगता है ऐसे लेते होंगे वो एक, एक, एक लाख क्वांटिटी? नहीं ना, वो क्या करते हैं, वो, वो काम करते हैं बास्केट में। अगर आपकी पहचान में कोई, कोई बड़े ट्रेडर्स हैं तो आप उनसे रिकन्फर्म कर सकते हैं कि जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं वो बास्केट बना के काम करती है। जैसे ये वो बनाते हैं ऐसे बैंकिंग बास्केट, ठीक है, ऐसे बना सकते हैं प्राइवेट बैंक बास्केट या तो फिर पब्लिक बैंक बना, आईटी बास्केट। अभी क्या करते हैं बैंकिंग बास्केट बनाते हैं, ठीक है, बैंकिंग बास्केट। और इस बैंकिंग बास्केट में नाम वो अपन वापस बास्केट ही ठीक है दिख नहीं रहा था, तो इस, इस बैंकिंग बास्केट में क्या करते हैं, ऐसे करके एसबीआई, डाल दिया, ठीक है, कुछ क्वांटिटी इस बैंकिंग बास्केट में कोटक बैंक डाल दिया, ठीक है। एंड जब उनको ये चीज एग्जीक्यूट करनी होती ना, तो मोस्टली बास्केट बास्केट में एग्जीक्यूट करते हैं। जरूरी नहीं बैंकिंग बास्केट एग्जीक्यूट होगा, लेकिन मान लो आप देखते हो और क्या होता है, जैसे कि एक आध बैंक और पकड़ लो, आप एचडीएफसी पकड़ लो, मान लो एचडीएफसी बैंक है, तो देखो इतनी बड़ी क्वांटिटी कोई एक एक करके पंच नहीं करता, ऑब्वियस ही बात है। मैं एग्जैक्टली जो बोल रहा हूँ ये नंबर पंच नहीं होंगे, मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं। जब कभी भी आपको पूरे बैंकिंग, देखो बैंक निफ्टी कब मूव करेगा, जब इनमें मूवमेंट आएगा बैंक निफ्टी मूव करेगा। और मान लो बैंक निफ्टी मूव कर रहा है और आप इनमें से किसी एक में वो मोमेंटम चेक करते हो, ठीक है, मान लो, और देखो और ना एक बात बताता हूं, जरूरी नहीं यही बास्केट होगा, हो सकता है इस बास्केट में ना ये बैंक ना हो, कोई और बैंक हो, तो और हो सकता है कि इसकी क्वांटिटी कम हो, इसकी क्वांटिटी ज्यादा हो, तो जब ये बड़ा ऑर्डर डलेगा तो किसी ना किसी बैंक में आपको बड़ा मूवमेंट देखने मिलेगा। और एक पक्का बता रहा हूं, एक में नहीं दो में भी दिख सकता है, तीन में भी दिख सकता है, इन छह में से कोई बात नहीं, हमें, हमें उससे मतलब नहीं है, हम कोई सा भी पकड़ सकते हैं जो हमको बुलिश या बेरिश लगता है उस दिन के हिसाब से, ठीक है। तो अपन को जज करना है कि इन छह में से कौन सा वाला अपन को आज विनर मिल सकता है। कैसे मालूम चलेगा? वो ना फॉलो कर रहा होगा बैंक निफ्टी, या तो बैंक निफ्टी उसको फॉलो कर रहा होगा, या वो दोनों एक दूसरे को फॉलो कर रहे होंगे। मतलब दिखाता हूं मैं आपको, मैं आपको बहुत सारे एग्जांपल दिखाऊंगा यहाँ पे। जैसे कि मैं अगर बैंक निफ्टी पे आता हूं तो सबसे पहला टास्क है कि आपको सुबह दस बजे के बाद ही इस पे काम करना है। सुबह दस भी क्या बोलूं, सवा दस के बाद आपको काम करना है। क्या आप मॉर्निंग में आओगे, बिल्कुल भी अर्ली मॉर्निंग आओगे तो कुछ भी आपको मार्क करना है सुबह दस बजे। देखो मार्केट में सुबह दस बजे आ गए, दस पंद्रह पे आ गए, ठीक है। आपको सुबह दस से दस पंद्रह के बीच में आना है हमेशा, और हाई और लो मार्क करना है। जब मैं आज का दिन दिखा रहा हूँ, ये थर्सडे का दिन है एक्सपायरी का, अगर मैं यहाँ पे मार्क करूंगा लो, तो ये एरिया लो दिख बन रहा है आपको, दिख रहा है ये एरिया आपका लो है, ठीक है। आपको बॉडी के हिसाब से एक लो यहाँ पे मारना है। अब ये लो बना दिया मैंने, अब मैंने देखा कि ये लो टूट रहा है, टूटा, चलो विक आ गई, कोई बात नहीं, लेकिन दस बज के पच्चीस मिनट पे एक रेड कैंडल ने क्लोजिंग दे दी बाहर, तो कोई, कोई ट्रेड नहीं एक्टिवेट हुआ ना। अब करना क्या है, अब हमारा काम है फटाफट इस लिस्ट पे आना है, जल्दी जल्दी क्लोज करना है, ऐसे करके ऐसे करके चेक करना है। यार ये दस बज के पच्चीस मिनट पे किसमें किसमें मोमेंटम आया, मैं काम करता हूँ पिवट खोल देता हूँ। पिवट खोलने से क्या होता है, इजी हो जाता है। दस बज के पच्चीस मिनट पे यार uh, इसमें तो थोड़ा बुलिश, इसमें तो उतना अच्छा मोमेंटम नहीं आया। इंडस इंड में आया क्या, देखो दस बज के पच्चीस मिनट इंडस इंड में अपन को दिख रहा है मोमेंटम आया, रैंक वन, ठीक है। आईसीआईसी में आया क्या, बिल्कुल आईसीआईसी में तो और भी और ज्यादा लीड करता दिख रहा है आईसीआईसी यहाँ पे बेरिश मोमेंटम को, तो दो रैंक दो आ गए अपने हाथ में, आईसीआईसी और इंडस इंड। कोटक में आया क्या, नहीं कोटक में नहीं है, छोड़ दो, तुरंत रिमूव कर दो। एक्सिस में आया क्या, एक्सिस में दस बज के पच्चीस मिनट पे आया। तीन बैंक अपने लिस्ट में आ गए। देखो स्कैन कैसे करते हैं, एसबीआई में आया क्या? एसबीआई में भी परफेक्टली आया। तो चार बैंक, अब इन चार में से सबसे ज्यादा बेरिश कौन सा था उस वक्त? अगर अपन देखेंगे हाई के हिसाब से तो डेफिनेटली इट इज एसबीआई या आईसीआईसीआई। वो देख कैसे मालूम, आप, आप वो खुद होमवर्क करोगे देख के समझ जाओगे कि यहाँ पे तो SBI comes to me as a winner over here. तो यहाँ पे क्या करना है अपन को, एसबीआई को शॉर्ट करना है। किस बेसिस पे शॉर्ट करना है? Price action. ये जो ब्रेकडाउन हो रहा है ना एसबीआई में, ये किसके कारण हो रहा है, ये क्यों हो रहा है? इसको बोलते हैं दिन का लो टूट रहा है। दस बजे की दो, सवा दस, टेन फिफ्टीन, दस बज के पंद्रह मिनट जो दिन का लो बना है, मार्क किया, टूटा, एवरी शॉर्ट नहीं किया। मैंने देखा बैंक निफ्टी में भी सिमिलर मूवमेंट आ रहा है। अब देखो बैंक निफ्टी चॉप कर गया, ऊपर जाके नीचे गया, लेकिन एसबीआई देखोगे तो मार्केट में अगर अपन यहाँ पे शॉर्ट करेंगे तो इस कैंडल के ऊपर मान के चलो ये दिन का लो था, इसके ऊपर एसएल डालूंगा, एक बार भी एसएल हिट नहीं किया और सीधे मेरे को मेरा टारगेट देता है। भले आज का दिन पकाऊ था, कोई बात नहीं। दूसरा एग्जांपल देखते हैं, कल का दिन देखे बैंक निफ्टी में, ठीक है, बैंक निफ्टी में कल का दिन दिख रहा है हमको सेकंड हाफ में बहुत अच्छा एक सॉलिड मोमेंटम हमको दिख रहा है। हमको दिख रहा है कि यार 1455 का एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल बनी है। 1450, दो पचपन को मैं मानता हूं दो पचपन पे ट्रेड नहीं बनेगा, बट हम थ्योरी पढ़ रहे हैं, मैं आपको अच्छे अच्छे एग्जांपल भी दिखाऊंगा, बट मैं रिसेंट एग्जांपल के थ्रू आपको स्ट्रेटजी समझाना चाहता हूं। 255 को यहाँ पे मोमेंटम दिख रहा है, इट इज देयर, मतलब कोई तो बैंक सपोर्ट कर रहा होगा, यानी इनमें से कोई तो एक होगा। तो क्या करूंगा, तुरंत मैं स्कैन करने की कोशिश करूंगा, देखूंगा एच डी एफ सी, कल का दिन देखो दो पचपन एग्जैक्टली पे, आ, ये तो डोजी बना रहा है दो पचपन पे, ओके। इंडसइंड कोई खास, कोई खास मोमेंटम नहीं इंडसइंड में, ठीक है। आईसीआईसीआई मेरे को मालूम है वही विनर है उस चीज का, बट मैं आपको दूसरे दिखा रहा हूँ पहले, पहले ये हटा, कचरा हटाता हूँ। ओके देखो दो पचपन पे क्या हो रहा है, दो पचपन पे तो ये साइडवेज, दो पचपन पे ये कोई हाई वाई नहीं तोड़ रहा है, मतलब कोई बुलिश मोमेंटम नहीं, कोई बड़ी कैंडल नहीं, <clears throat> नॉर्मल साइज की कैंडल बना रहा है। एक्सिस बैंक, <clears throat> हाँ यार एक्सिस बैंक कर रहा है, लेकिन दो पचपन पे नहीं, वो बाद में करना है, ठीक है। एसबीआई कर रहा है कुछ इस तरीके का दो पचपन पे, एसबीआई छोटी कैंडल, बट आईसीआईसीआई को देखो आप, ये देखो, ये मैं चाहता था आपको दिखाना कि जब ये आपको एक मोमेंटम दिखता है ना, अच्छा जा रहा है ब्रेकआउट, मार्केट छोटी छोटी बड़ी कैंडल, साइज बड़ा है कैंडल का, किसके कारण बड़ा, आईसीआईसीआई। तो देखो आईसीआईसीआई ने लीड कर दिया, तो आपको ना आइडेंटिफिकेशन निकालना है। और अगर आप आईसीआईसीआई बाय करते हो, मैं जानता हूं बड़ा टारगेट नहीं है, 867 से 873, यानी कि छह रुपए का टारगेट है, यानी कि point eight percent, point seven percent, कोई बहुत बड़ा टारगेट नहीं, हाँ ठीक ठाक टारगेट है मेरे हिसाब से, इतने जल्दी मिल गया पांच दस मिनट में तो, बट स्टिल अगर ये मोमेंटम थोड़ा पहले आ जाता तो आपको क्या करना है, अब मैं ना आपको एग्जांपल्स दिखाऊंगा, बट पहले आपको आई होप समझ में आया कॉन्सेप्ट क्या है। अगर मैं चाहूं तो टीसीएस और आईटी सेक्टर में भी ये सेक्टर, ये कोइंसिडेंस निकाल सकता हूं। तो अपन को ना डबल कंफर्मेशन पे काम करना है आपसे, इससे क्या होगा, आपकी एंट्री कम हो जाएगी। आप देखेंगे equity पे आएंगे दस पंद्रह पे और हाई और लो मार्क करेंगे, प्राइस एक्शन trading स्ट्रेटजी है, कोई इंडिकेटर नहीं है इसमें। आप मार्क करेंगे हाई और लो और हाई और लो trading पे काम करेंगे, current day high current day low, और आप उसमें डबल कंफर्मेशन लेंगे सेक्टर का। अगर सेक्टर की तरफ से कोई मूवमेंट है और इधर स्टॉक में भी मूवमेंट है तो अपन काम करेंगे। तो अपन को बेसिकली हाई और लो कहां मार्क करना है, स्टॉक में कि सेक्टर में? सेक्टर में। आप सेक्टर में आओ, हाई लो मार्क करो दस पंद्रह के बाद, और देखो हाई टूटा क्या, अगर हाई टूटा तो तुरंत सेक्टर के हाई वेटेड स्टॉक पता करो। कैसे पता किया मैंने, ऑप्स्टर में बताया ना आपको, फ्यूचर हीट मैप पे जाओ, ये निफ्टी फिफ्टी के भी आपको मालूम चल जाएंगे, बट निफ्टी फिफ्टी पे ट्राई मत करना, निफ्टी फिफ्टी में वेटेज बहुत कम है, ये बैंक निफ्टी में पॉसिबल है काम करना, ठीक है। तो ये इस तरीके मे बी बैंक निफ्टी बेस्ट है, या फाइनेंस निफ्टी पे काम कर लो, गूगल कर लोगे तो आपको उसके कंपोनेंट मिल जाएंगे, ठीक है। But make sure heavy weights में ही ये अप्लाई करो। ये मैं एयू बैंक में अप्लाई करूंगा, फेडरल पीएनबी में रिजल्ट नहीं मिलेगा मेरे को, ये मेरे को हैवी वेट्स में जाना है। और निफ्टी में बहुत सारे हैवी वेट्स है, बट स्पेसिफिक सेक्टर में हैवी वेट्स आपको मिल, मिल जाएंगे गूगल करोगे तो। तो आई होप ये समझ में आया। लास्ट बात, क्योंकि मोमेंटम अगर कोई सेक्टर बढ़ रहा है तो देयर इज अ लीडर, या तो दो तीन लीडर्स हैं। मेरे को फालतू के स्लो स्टॉक में काम नहीं करना है, मेरे को लीडर पे काम करना है। लीडर में से कोई गलती होगी तो कभी भी चलेगा, but you will definitely be able to rank one या टू के साथ आप काम करो। जो मजबूत है वो मजबूत ही रहता है, यानी कि जो ब्रेकआउट दिया ग्रीन कैंडल पे, यहां भी ब्रेकआउट आया तो ऊपर ही जाना है, रेड तो नीचे ही जाना है, ठीक है। तो अब क्या करता हूं मैं आपको ये समझा दिया, अब मैं आपको ना कुछ वो देता हूं, अब मैं आपको कुछ एक चीजें दिखाता हूं। ओके, जस्ट वन मिनट। अब मैं आपको एक पीडीएफ दिखाता हूं। ये पीडीएफ में आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं और मैं इससे अपडेटेड पीडीएफ आज रात को बना करके आपके लिए अटैच करूंगा। ये जो पीडीएफ है थोड़ा पुराना है क्योंकि मेरे को आपको एग्जांपल देने से मतलब है। मैं एकदम रीसेंट एग्जांपल निकालूंगा जब ये अभी अभी काम किया है और वो अटैच करूंगा, तो आप डाउनलोड कर सकते हो इस पीडीएफ को, और पीडीएफ को डाउनलोड करके रीसेंट एग्जांपल बैक टेस्ट कर सकते हो। बैक टेस्ट करो और अपने मतलब समझो सारी चीजों को, फॉरवर्ड टेस्ट करो। फॉरवर्ड टेस्ट का मतलब क्या होता है, अब अगली बार टेस्ट करो कि ये कब कब काम करेगा, और अगर आपको लगता है स्ट्रेटजी अच्छी है तो आप यूज करना चालू कर सकते हो सिर्फ स्टॉक्स के लिए ना, स्टॉक्स के लिए I would suggest banking stock, ठीक है। तो सबसे पहले देखो अपन को बैंक सेक्टर पे आना है और बैंकिंग सेक्टर पे एक सपोर्ट बनाना है। कितने बजे बनाना है मैंने, देखो साढ़े दस दिख रहा है आपको, साढ़े दस के दस के बाद आओ, सवा दस पे आओ। तो सवा दस पे जब मैं मार्केट यहाँ रहेगा तो ये लाइन रहेगी सपोर्ट, टूटता है टेन थर्टी पे क्या करोगे, तुरंत खोलोगे वो छह स्टॉक्स और जल्दी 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 स्कैन करोगे कि कौन है जो बैंक निफ्टी को लीड कर रहा है। इस केस में दिख रहा है एसबीआई है, ठीक है। अगर देखो देखो बैंक निफ्टी ने पुल बैक लिया, धोखा दिया, बट एसबीआई सीधे गिरा, आप एसबीआई शॉर्ट करना, बैंक निफ्टी शॉर्ट करने की स्ट्रेटजी ये नहीं है, इसके लिए अपन को दूसरी चीजें अप्लाई करनी पड़ती हैं। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको इसको शॉर्ट करना है, और जब ये चीज होगी तो मार्केट में बहुत अच्छा सेल डाउन आएगा, ठीक है। और ये स्ट्रेटजी बहुत दिनों से मैं यूज कर रहा हूँ, मेरे स्टूडेंट्स भी यूज कर रहे हैं और बढ़िया कमा रहे हैं, सारी चीजें कर रहे हैं। बट अभी कैसे मैं स्ट्रेटजी अपडेट करता रहता हूँ, अभी और नई स्ट्रेटजीज आ चुकी हैं, तो वी आर फॉलोइंग दो स्ट्रेटजीज। तो ये स्ट्रेटजी डेफिनेटली मुझे लगा कि अब मेरे सब्सक्राइबर के साथ भी शेयर करनी चाहिए, क्योंकि yes it's good to share और किसी का बेनिफिट होता है तो मेरे लिए अच्छा ही है, आपका बेनिफिट होगा तो मेरे लिए भी अच्छा है, क्योंकि हमारी कम्युनिटी है, कम्युनिटी ग्रो करेगी। अगला देखते हैं, <clears throat> देखो ये है बैंक निफ्टी, यहाँ पे फिर से देखेंगे तो मार्केट ने फिर कितने बजे, नौ पचपन, नौ पचपन पे तोड़ दिया। आप नौ पचपन मत देखो, आप दस बजे के बाद ही देखो, कभी नौ पचपन मत देखो, दस बजे के बाद। दस बजे आपने देखा कि मार्केट ने एक रेड कैंडल बनाई, मतलब ये सपोर्ट ले रहा था, ठीक है, इस सपोर्ट ले रहा था, सपोर्ट दस बजे, नौ पचपन छोड़ देना। देखो दस बजे के आसपास आपको दिखेगा कि H D F C bank में भी सेम तरीके का पैटर्न बनाए, ठीक है। कभी कभी पांच दस मिनट आगे चलता है ना, तो मैं तो बोलता हूँ नौ पचपन रहा तो नौ पचपन की क्लोज, नौ पचपन की कैंडल है तो ये दस बजे ही क्लोज हुई होगी, चलेगा यार। देखो पांच दस मिनट आगे पीछे कर सकते हो, इसी को प्रैक्टिस इसीलिए बोलते हैं trading is not some book knowledge, अपना दिमाग लगाना ही पड़ेगा, एक्सपीरियंस आपको मदद करेगा। तो अगर यहाँ देखोगे तो दोनों ने एक जैसा मोमेंटम दिया, आप पांच मिनट लेट भी शॉर्ट करोगे दस बजे ना तो भी चलेगा। तो आपका मन में डाउट आ गया होगा सर दस पंद्रह बोले थे, तो काम करो आप उसको दस कर लो, ठीक है। टेन पी टेन ए एम आप आओ और टेन ए एम को मार्किंग करो और टेन ए एम के बाद आप काम करो, ठीक है। तो चलो क्लियर हो गया doubt, ten A M, okay. Again let's see, ग्यारह बज के पचास मिनट पे ये क्या है, ये बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी यहाँ पे आता है और एक यहाँ पे देखो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस दिख रहा है आपको, यहाँ पे इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। अगर मैं यहाँ पे इस वी पैटर्न को यहाँ पे क्या, यहाँ पे हाँ, तो अपन को ना दिन का हाई लो और चार्ट पैटर्न ढूंढने हैं ना, तो अपन को देख के समझ में आ रहा है कि यहाँ पे वी शेप रिकवरी एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर है। जब इलेवन फिफ्टी पे इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर टूटता है तो क्या इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर कहाँ पे, इंडसइंड बैंक में। तो आप देखोगे तो इंडसइंड बैंक में अच्छा मोमेंटम आता है। आगे देखते हैं एग्जांपल, यहाँ पे दस बज के पांच मिनट में क्या होता है, मार्केट खुलता है, सपोर्ट लेता है, ऊपर ग्रीन कैंडल बनाता है, तो ये बन गया यार मेरा दिन का लो उस वक्त तक का, उसको तोड़ता है दस बज के पांच मिनट पे। सिमिलर एसबीआई में बन रहा था, तो अपन यहाँ पे इसको शॉर्ट किया तो देखो एसबीआई गिरते गिरते ब्रेकआउट, कंसोलिडेशन के फिर ब्रेकआउट। ये है nine fifty five A M H D F C bank करता है, ठीक है। और एग्जांपल थोड़ा और अंदर जाते हैं, फास्ट घुमाते हैं इसको, इसमें देखते हैं निफ्टी बैंक और एक्सिस बैंक। देखो मार्केट क्या डबल बॉटम बनाया और मार्केट ने यहाँ पे एक ग्यारह बज के पांच मिनट पे रेजिस्टेंस को तोड़ा, ग्यारह बज के आठ में एक और रेजिस्टेंस टूटा, हम यहाँ पे बाइंग कर सकते हैं। यहाँ पे क्या इलेवन थर्टी को इसने क्या किया, एक इंपॉर्टेंट लेवल को तोड़ा, मार्केट खुलता है बंद होता है, ओपन हुआ क्लोज हुआ, एक इंपॉर्टेंट लेवल बनता है कि मार्केट इसके ऊपर नहीं गया। देखो यहाँ के डबल बॉटम बनाया और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट लेवल टूटा, यहाँ भी सेम इंपॉर्टेंट लेवल टूटा, market gives you good breakout. यहाँ पे देखेंगे तो एक पचास को यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनती है, एक पचास को यहाँ भी एक इंपॉर्टेंट लेवल टूटता है। ये इंपॉर्टेंट लेवल क्यों है? देखो यहाँ पे मार्केट इस लेवल पे ना, ये लाइन कैसे बनानी है, ये लाइन प्राइस एक्शन लाइन है यार, आपको ढूंढना है कि अच्छा सपोर्ट और रेजिस्टेंस क्या है। जैसे इस लाइन को देखोगे तो मार्केट सुबह सुबह इसमें सपोर्ट लिया है, फिर देखो हाँ देखो हाई और लो तो यहाँ है और डेफिनेटली ये हाई पॉइंट है, बट यहाँ पे क्या करना है अपन को, हाई लो कोई चार्ट पैटर्न या कोई इंपॉर्टेंट लेवल।
अब कौन सा चूज करना है सर? जिसके पास में आपका प्राइस हो। मैंने आंसर कर दिया। अगर समझ में आया तो मेरे को कमेंट करके बताना कि मेरा ये पॉइंट समझ में आया था। आपको डाउट आ गया, ये हाई देखना है कि लो देखना है कि चार्ट पैटर्न देखना है कि वो देखना है इंपॉर्टेंट लेवल, आपका प्राइस जहां पे, अभी आप यहाँ पे हो मान लो, तो आप उतना थोड़ा ना वेट करोगे यार। ये देखो अगर आप यहाँ पे, जैसे यहाँ पे हो तो 32485 से आप 300 पॉइंट बैंक निफ्टी का वेट करोगे, चलो हाई टूटेगा नहीं ना। यहाँ पे अपनी अकल लगानी है, यहाँ पे देखना है कि इसके पास में दिख रहा है ना, ये यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यहाँ पे सपोर्ट है, एक बॉक्स बनेगा यहाँ पे, ये बॉक्स टूटता है। जब ये बॉक्स टूटता है, अब अगला काम क्या है, ढूंढना कि कोई है जो सपोर्ट कर रहा है। कौन है जो सपोर्ट कर रहा है? HDFC bank. हैवी वेट है, यस हैवी वेट तो है, तो यहाँ पे एचडीएफसी बैंक में ब्रेकआउट आ गया और बैंक निफ्टी में भी आ गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, 12:25 को बैंक निफ्टी 12:24 दिन का हाई तो उड़ रहा है। अब देखो यहाँ पे दिमाग लगाओ सर, दिन का लो देखना है कि इंपॉर्टेंट लेवल, आप खुद सोचो ना, अभी आप किसके पास में, आप दिन के हाई के पास में तोड़ दिया, क्या कोई और है जो दिन का हाई तोड़ा है? इंडसइंड बैंक है जो दिन का हाई तोड़ा है। सर आप बोलेंगे यह दिन का हाई है, ये ओपनिंग बेसिस पे दिन का हाई है, नीचे आता है और हाई ये बनाता है क्लोजिंग बेस, बॉडी के 5 मिनट टाइम फ्रेम पे बॉडी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्लोजिंग बेसिस पे यही हाई है, ये भी हाई है, ये ओपनिंग बेसिस पे हाई है, ये क्लोजिंग बेसिस पे हाई है। तो सेम टाइम पे 12:25 पे, 12:25 पे, 12:25 पे बैंक निफ्टी इंडसइंड बैंक दोनों ने, बहुत एग्जांपल है। आप कोई देखो what is this again, Nifty bank and Kotak Mahindra bank. यहाँ पे 11:55 को दिन के हाई के पास है तो उसी को मानूंगा ना, 11:55 को दिन के हाई के पास क्या कुछ हुआ, टूटा टूटा बैंक निफ्टी। यहाँ पे क्या है, this is Kotak Mahindra bank, okay. तो इस तरीके से मार्केट में ब्रेकआउट दिया। तो guys I hope you understand the point कि क्या करना है। कि देखो ऐसे में अब मैं अब मैं आपको ये पीडीएफ नहीं दूंगा, ये काफी पुराना पीडीएफ है जो मेरे पास अभी से पड़ा हुआ था, तो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। अब मैं आपको दूंगा अपडेटेड पीडीएफ जिसमें आपको एग्जाम्पल्स पुराने भी मिलेंगे नए भी मिलेंगे। आपका काम है पैटर्न ढूंढना, सारे सब, आपको पक्का बता रहा हूं, आप जब बैक टेस्ट करोगे तो आपको फेल भी मिलेगा। ये ऐसा नहीं कि 100% विन रेट, ऑब्वियस सी बात है, ये 30% टाइम फेल होगा, मैं 30 बोल दिया, चलो 35% टाइम फेल होगा, बट ये 60% टाइम, 65% टाइम आपको सक्सेस देगा। कोई बात नहीं, आपका अब ये इतना ही आसान होता तो कोई भी कर लेता ना trading. अब आपका जो काम है, मेरा काम था आपको मेरे कंसेप्ट शेयर कर देना इस वीडियो के थ्रू। अब आपका काम है पैटर्न ढूंढना, फेलियर्स के बीच में क्या पैटर्न है और सक्सेस वालों के बीच में क्या पैटर्न है, ठीक है। फेल हो रहा है तो कितने का एसएल आ रहा है, टारगेट हो रहा है तो कितने का टारगेट आ रहा है। तो अगर एसएल 5 रुपए का, टारगेट 10 रुपए का, चलने दो ना, क्या प्रॉब्लम है। Even 50% win rate is good in this in this case कि 10 में से 5 में भी लॉस होता है तो जो 5 में प्रॉफिट हुआ वो 10 10 10 10 रुपए का हुआ, यानी कि 50 रुपए का प्रॉफिट हुआ, और 5 में लॉस हो तो 25 रुपए का, ओवरऑल 25 रुपीज कमाया अपन ने, multiply by the quantity you are trading, तो you will be in profit. तो ऐसे करके साइकोलॉजी बनानी पड़ती है, रिस्क मैनेजमेंट बनाना पड़ता है। रिस्क मैनेजमेंट सबसे इंपॉर्टेंट है, स्टॉप लॉस को रिस्पेक्ट करना, दिन के 2 एसएल के ऊपर ट्रेड मत करना। और तीसरा, कि आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो 1:2 बनाना या 1:1.5 बनाना, वो भी चलेगा। अगर आप बिगिनर हो तो मैं तो आपको एनकरेज करूंगा कि आप प्रॉफिट बुक करना चालू करो। आपके मन में डाउट होता है कि सर मैं होल्ड करूं कि और मत करो ना, शुरुआत में you are trading with a small capital, correct? Yes, so definitely आप बहुत बड़े कैपिटल से ट्रेड नहीं कर रहे हो। तो जब छोटे कैपिटल से ट्रेड कर रहे हो तो डोंट थिंक अबाउट मनी, क्योंकि वन इज टू टू करके 2.5 करके भी कोई ज्यादा कैपिटल पैसा तो रिटर्न में आएगा नहीं कि आप उसको यूटिलाइज करके कुछ अपने लिए गिफ्ट खरीद लो या अपना आप कैपिटल बढ़ा कर लो। आपको इनिशियली छोटा कैपिटल है तो you need more confidence, you need more success, you need to book some profits. Confidence सबका लो रहता है ट्रेडर का, क्योंकि उसका लॉस हो जाता है। अब वो लॉस मैं सीखा हूं क्योंकि सबका लॉस होता है मार्केट में शुरुआत में, बट धीरे धीरे आप रिकवर करते हो तो आपको तरीके मिलते जाते हैं। मैं आपको तरीका बता रहा हूं, स्टार्ट बुकिंग योर प्रॉफिट्स, डेढ़ one is to one point five पे बुक करना चालू, यही स्ट्रेटजी अप्लाई करो। One is to one point five हुआ, कभी कभी one is to one point eight, pivot वगैरह यूज कर लो टारगेट के लिए, पिविट पे खत्म करो, जब मत सोचो कि कितना नीचे जाएगा ऊपर जाएगा, दुखी होना बंद करो, बुक करना चालू करो पिविट्स पे वन इज टू वन पॉइंट फाइव पे। आप देखेंगे ना 10 में से आपने 5 ट्रेड में पैसा कमाया या 6 में कमाया, 4 में लॉस हुआ, फिर भी आप ओवरऑल आपको प्रॉफिट मिल रहा है, तो आपको यहाँ पे बहुत कुछ सेटल हो जाएगा आपके लिए। तो this is very important guys कि आप इस स्ट्रेटजी को ना रिस्क मैनेजमेंट के साथ अप्लाई करो और साइकोलॉजी ऐसी रखोगे, हमको दिन भर ट्रेड नहीं करना है, हमको 10 बजे के बाद आना है, लेवल बनाना है, लेवल ब्रेकआउट हुआ मान लो बैंक निफ्टी का या कोई इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेकआउट, चार्ट पैटर्न ब्रेकआउट हुआ, हमने फट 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 स्टॉक देखा, कोई खास नहीं दिख रहा है उसके जैसा बिहेव छोड़ दो। आप 12-1 बजे आओ, फिर देखो मार्केट में कोई बड़ा ग्रीन कैंडल बनी क्या, रेड कैंडल बनी क्या, बनी, हाँ बन गई, कौन से स्टॉक में बनी, आप सेफली आप उस वाले स्टॉक में लॉन्ग चले जाओ या शॉर्ट चले जाओ। तो दिस इज अ स्ट्रैटेजी। अगर अच्छी लगी तो शेयर कर देना दोस्तों के साथ, वीडियो लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर लेना अगर नए हो तो। और सर रही बात, कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट कर देना। और मैं चाहता हूं बहुत सारे मेरे यहाँ पे स्टूडेंट्स भी हैं जो मेरा देखते हैं, ये चैनल देखते हैं, अगर डाउट आता है, आप स्टूडेंट हो, आपको कोई डाउट पूछता है आप भी रिप्लाई कर सकते हो, you can help the community members, what's the problem. तो मैं भी रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा, जो एक दूसरे को हेल्प कर सकते हैं हम करेंगे, ठीक है। तो it's better to help each other rather than you know कि मैं छुपाऊं अपनी चीजें ऐसा वैसा। ऑब्वियस ही बात है, there are more things I know and I am trying to share all of them slowly. जैसे मैं forex स्ट्रेटजी के लिए बहुत ज्यादा मेहनत कर रहा हूं, मेरे को ऐसी स्ट्रेटजी बना करके देनी है जो इजी हो आपको अप्लाई करने के लिए। Price action is still there, but price action एक ऐसा कंसेप्ट है जो, जो एक्सपीरियंस लोग, जो समय, जो लोगों ने डीप टेक्निकल एनालिसिस पढ़ा है उनको बनता है प्राइस एक्शन ट्रेड करते हैं, बट जो एकदम बिगिनर है उसको चाहिए होता है एक स्ट्रैटेजी सॉर्ट ऑफ, तो बनाने की कोशिश कर रहा हूं। ये तो देखो मिल गई आपको बैंकिंग स्टॉक के लिए। तो जितने equity trading सीखना चाहते थे कम रिस्क में, आप लोग 10,000 कैपिटल से यूज करो और trading करके देखो। ट्रेड वेरी लेस, एकदम जब श्योर होते हो तो ट्रेड करो, श्योर नहीं होते हो मत करो। ये स्ट्रैटेजी आपको अच्छा रिजल्ट देगी। Okay guys, thank you so much for this, uh, All the love and respect you all give, जिस तरीके से सब्सक्राइबर ग्रोथ होती है हमारी, बहुत अच्छा लगता है मेरे को। और मैं कोशिश करूंगा कि हमेशा ऐसी चीजें बनाऊं। तो कंटेंट अच्छा लगा तो लाइक कर देना। एंड लास्टली एक ही चीज बोलूंगा, stockmarket में अगर कोई आपका एसेट है, trading के अंदर, कम्युनिटी के अंदर कोई एसेट है आपका, तो वो क्या है? मैं खुद, आप खुद। तो you should always working on yourself. जैसे कि बताऊं, अपने माइंड को फ्रेश करने के लिए हमेशा जिम जाना चाहिए, हफ्ते में 3-4 दिन तो जाना ही चाहिए। हमेशा ना मेडिटेशन करना चाहिए, उससे क्या होता है, माइंड रिलैक्स हो जाता है। क्योंकि कोई भी, कोई भी, कोई भी इंडस्ट्री का बंदा हो, चाहे जॉब करे, बिजनेस, वो टेंशन में आ जाता है काम कर करके। मेडिटेशन आपका माइंड रीसेट करता है, ठीक है। और फाइनली आपको वर्कआउट करना चाहिए और एक चीज करनी चाहिए, जैसे आपको लाइब्रेरी दिख रही है मेरे पीछे, बुक्स हैं, तो बहुत सारी बुक्स हैं जो मैं रिकमेंड कर चुका हूं आप लोगों को पुराने वीडियोस में। स्टिल मैं फिर से बोल दूंगा कि सुपर ट्रेडर और हाई प्रोबेबिलिटी trading, ये दो बुक्स अगर आपने नहीं पढ़ी हैं तो आपको ये दोनों बुक्स पढ़ लेनी चाहिए, ये आपको मदद करेंगे, ठीक है। चलो, अगर आप बिगिनर हो, आपको अगर ये जानना है कि बहुत सारे DEMAT ACCOUNT होते हैं, कौन सा अकाउंट यूज करना चाहिए, तो Zerodha इज द बेस्ट, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको अकाउंट खुलवाना है तो उससे अकाउंट ओपन कर सकते हो, ठीक है। चलो guys, thank you so much, बाकी मिलते हैं आपको किसी और वीडियो में। Bye bye.